Hello everyone, welcome to Evolution Classes. आज की इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं Pteridophytes के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। यही जो पॉइंट्स हैं, यही पॉइंट्स क्वेश्चन की तरह आते हैं एमसीक्यू में। ओके, सो शुरुआत करते हैं हम लोग इन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में समझने की। सबसे पहले सौरो ऑफ कश्मीर। कश्मीर का सौरो किसको बोला जाता है, कश्मीर का दुख किसको बोला जाता है? एक वीड का जिसका, जिसका नाम है सेल्विनिया। ओके, सो सेल्विनिया को यहाँ पर कश्मीर का सौरो बोला जाता है। एक है ऑफिग्लोसम रेटिकुलेटम। ऑफिग्लोसम रेटिकुलेटम जो है इसको हम एडर्स टंग फर्न भी बोलते हैं। इसमें सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स पाए जाते हैं पूरे प्लांट किंगडम में, जो कि कितने हैं डिप्लॉयड सेट में 1262, मतलब one thousand two thou-, one thousand two hundred sixty two chromosome जो है यहाँ पर पाए जाते हैं। और आप लोगों ने ये स्मॉलेस्ट Pteridophytes तो क्वेश्चंस में देखा ही होगा कि सबसे छोटा टेरिडोफाइट कौन है। सो सबसे छोटा टेरिडोफाइट है एजोला, जो कि एक वाटर फर्न है। इसी के साथ साथ टॉलेस्ट टेरिडोफाइट एल्सोफिला है और रूटलेस टेरिडोफाइट सेल्विनिया ही है, जिसको कि हम सौरो ऑफ कश्मीर ही बोलते हैं। ठीक है, और इसमें असल में रूट जैसी दिखने वाली मॉडिफाइड लीव्स होती हैं, रूट नहीं होती हैं वो, रूट जैसी दिखने दिखने वाली मॉडिफाइड लीव्स होती हैं। इसी के साथ साथ टेरिडोलॉजी, Pteridophytes की स्टडी को बोला जाता है। और यहाँ पर एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, एजोला एनाबीना। एजोला एनाबीना, इन दोनों का आपको एक सिम्बायोसिस देखने को मिलेगा। एजोला टेरिडोफाइट है, एनाबीना एक साइनोबैक्टीरिया का टाइप है, मतलब उसकी एक स्पीशीज़ है। सो एनाबीना और एजोला के बीच में आपको एक सिम्बायोसिस देखने को मिलेगा, मतलब सिम्बायोटिक रिलेशनशिप, जिसमें दोनों ही एक दूसरे के लिए कैसे होंगे, बेनिफिशियल होंगे। और इनका यूज़ किया जाता है as a bio fertiliser in the rice fields, जो कि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है। तो इसी तरह से और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको मिलते रहेंगे। उसके लिए आपको ये इस वीडियो को लाइक करना होगा, शेयर भी करना होगा और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। अगर आपको इसी तरह की और भी वीडियोस चाहिए जिसमें पॉइंट टू पॉइंट क्वेश्चंस मिलते हैं तो आप मेरे को कमेंट भी कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।